दोस्तों आप ये वाली वीडियो देखो,
इसके लिए मैं आपका गुनाहगार नहीं हूं, मैं आया जरूर था।
इसके बाद वाली भी देखो।
सारे लोग आगे आते तो जनता तो मारते बहुत ज्यादा।
तौबा तौबा तौबा।
जब आप इन सब वीडियो को देखोगे तो आपके मन में 5 सवाल उठेगा। अगर नहीं उठेगा तो हम उठवा देते हैं भाई, हम किस लिए हैं। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ सवाल पूछेंगे, इस वीडियो में हम अपना ओपिनियन देके जवाब नहीं देंगे, क्योंकि लोगों को ऐसा लगता है कि Rajan Singh Mukut जो हैं वो khesari lal yadav को नीचा दिखाना चाहते हैं।
ऐसा गलत काम ना करना जी।
तो आइए आज khesari lal yadav के जितने भी फैंस हैं उनके ओपिनियन जानते हैं, उनके जवाब जानते हैं और देखते हैं कि वो 5 जवाब दे पाते हैं कि नहीं। और आपसे एक निवेदन है कि आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हम देख पाते हैं कि ये लोग सिर्फ गाली देते हैं, दलाली करते हैं या फिर। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात कि आप पहला सवाल ज़रूर सुनते जाइएगा क्योंकि वो सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पांचवा सवाल, khesari lal yadav को कोरोना प्रोटोकॉल की वजह से उनके रूम से बाहर नहीं निकलने दिया गया। तो सवाल मेरा ये है कि 4 स्कॉर्पियो से आए लोग इंक्लूडिंग मनीषा और माही, दोनों सगी बहन का डांस प्रोग्राम वहां पे कैसे हो रहा था? सिर्फ khesari lal yadav के लिए प्रशासन को डर था और लोगों के लिए डर नहीं था? चौथा सवाल ये है कि khesari lal yadav को पुलिस ने रोका था और होटल को चारों तरफ से घेर लिया था, khesari lal yadav बाहर निकल ही नहीं पा रहे थे, प्रशासन इतना ज़्यादा थी। तो हम एक सवाल पूछना चाहते हैं कि उस वक्त प्रशासन कहाँ थी जब वहाँ पे वायलेंस हो रहा था? वहाँ पे क्यों नहीं दिखा एक भी प्रशासन जब khesari lal yadav के 4 स्कॉर्पियो में आग लगा दिया गया, khesari lal yadav का 1.5 करोड़ रुपया का नुकसान हो गया, khesari lal yadav के टीम के लोगों को पीटा जा रहा था और वहाँ पर बहुत ज़्यादा भगदड़ मचा, लोगों के हाथ पैर टूटे, उस वक्त प्रशासन कहाँ थी? सवाल चौथा ये है। देखो दोस्त, ऐसा तो बिल्कुल भी मत कहना कि khesari lal yadav के शो में इतना ज़्यादा भीड़ था कि पुलिस से कंट्रोल नहीं होता। बाबू, अगर पुलिस का पावर देखना है ना तो आज से कुछ महीने पहले चले जाओ। पुलिस इतना ज़्यादा तोड़ रही थी ना कि नेपाल, इंडिया और बाकी के सारे देश से किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि रोड पे निकल के सब्जी खरीदने चले जाएं। छोड़ दो राजनीतिक बात, पेपरी बात, मार के पुलिस ना टैटू बना दे रहा था देह पे। और नेपाल के एक छोटे से जगह पे एक छोटा सा नचनिया का नाच नहीं बंद करवाएगा, पुलिस तो साफ तोड़ देता। लेकिन सवाल ये कि क्यों नहीं तोड़ी पुलिस। तीसरा सवाल ये है कि khesari lal yadav की टीम किस काम के हैं जो इतना छोटा बात पता नहीं करवा पाए कि वहाँ पे khesari lal yadav जाएंगे तो वो प्रोग्राम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। बहुत छोटा सा बात है ये पता लगाना कि वो प्रोग्राम जो है वो टिकट वाला हो रहा है कि फ्री वाला हो रहा है। तो सवाल मेरा सीधा है कि बताइए कि क्यों नहीं पता कर पाए khesari lal yadav की टीम कि वहाँ पे khesari lal yadav का प्रोग्राम होगा कि khesari lal yadav वहाँ पे पहुँच ही नहीं पाएंगे।
दूसरा सवाल, इसको थोड़ा सा आप समझिए। देखो, हम आपको बार बार कहते हैं ना कि आप अपना वीडियो ऐसा बनाइए कि आपके जो दर्शक हों, सुनने वाले लोग हों, वो पढ़े लिखे और समझदार हों। देखिए कि khesari lal yadav के लोग कितने, मतलब जो फैंस हैं वो कितने पढ़े लिखे और समझदार हैं कि 300 से लेके 500 रुपया का दर्द झेल नहीं पाए। मतलब सोच लीजिए इन लोगों का लेवल कि 500 रुपया का ये झेल नहीं पाए और इतना ज़्यादा पीटे और इतना ज़्यादा तबाही मचाएं कि 1.5 करोड़ रुपया पेल दिए भाई। सुने ही होंगे, 4 स्कॉर्पियो फूका सो अलग। तो हम ये पूछना चाहते हैं महाराज कि किस प्रकार के आपके फ़ैन हैं, आप इतना फ़ैन का डंका पीटते हैं कि ये फ़ैन तो Khesari फ़ैन तो 47 चला देगा तो ये कर देगा, किस तरीके के फ़ैन है भाई कि 500 रुपया झेल नहीं पाए? इसका भी थोड़ा हमको जवाब जानना है। पहला और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल कि जितने भी khesari lal yadav के यूट्यूबर हैं उनसे हम सीधा इन सारे बातों का जवाब चाहते हैं। आप ये बताइए, चाहे आप बाबा न्यूज हो या फिर टैलेंटेड भोजपुरी हो या फिर गिरहुआ हो या फिर khesari lal yadav के टट्टी हो का बे बार बार चले आते हो बंद। जितने भी छोटे बड़े यूट्यूबर हैं जो khesari lal yadav का न्यूज कम और दलाली ज़्यादा करते हैं, वो लोग क्या दे पाएंगे इन बातों का जवाब? हम खुला चैलेंज देते हैं कि आप दे के दिखाइए इसका जवाब, हम मान लेंगे कि आप कितना समझदार हैं, लेकिन हम लिख के देते हैं कि आप इन चारों सवालों का जवाब नहीं दे पाइएगा, क्योंकि आपको सिर्फ आता है रिकॉर्ड बन गया तो khesari lal yadav ने पहली बार ये काम कर दिया, तो khesari lal yadav का पहला गाना आ रहा है। अबे रिसर्च रिसर्च कर लो और दे के दिखा दो जवाब, मान लेते हैं कि तुम लोग सही में हो।
लेकिन नहीं, तुम्हारी गांड में चनूने चनूने काट रहे हैं।